नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है शुभम वर्मा और आपका स्वागत है History of Things में और आज हम लोग बात करने वाले हैं पाकिस्तान के इतिहास पर जी हाँ, History of Pakistan तो पूरे पाकिस्तान के इतिहास पर नहीं लबख, हम लोग बात करेंगे आज सिंद्ध के इतिहास पर क्योंकि कई सारे मेरे मित्र हैं, जो लोग पाकिस्तान का इतिहास जाना चाहते हैं कई सारे लोगों से मेरी Twitter पर या आप लोग उनकी भी Twitter पर भहस हुआ करती होगी कि What was Pakistan before 1947? तो कई सारे लोग कुछ कुछ कहानियां बताते हैं, कोई कुछ बताता है कई सारे लोग ऐसा कहते हैं, कि वहाँ पर कभी किसी Hindu राजा का शासन ही नहीं था तो आज मैं पाकिस्तान के इतिहास पर कुछ बात करना चाहता हूँ तो सबसे पहले जो पाकिस्तान का इतिहास हिंदुस्तान के धर्म गरंतों में आता है जी हाँ, हिंदुस्तान की बात इस समय इसलिए करना जरूरी है क्योंकि वड़िस पाकिस्तान यदि उसके अंदर से हिंदुस्तान निकाल लिया जाए तो कुछ भी नहीं, क्योंकि पुराना का पुराना सारा का सारा इतिहास पाकिस्तान का हिंदुस्तान से जुड़ा हुआ है चाहिवा तक्षेला हो चाहिवा सरस्वती सिविलाइजेशन हो या सिंदुमाटी सब्विता या वहां से आई हुए इन्वेडर्स का इतिहास तो इसलिए आज हम लोग जो बात करेंगे वो हिंदुस्तान के धर्म ब्रंदों से करेंगे तो सबसे पहले जिस धर्म ब्रंद की हम लोग बात करते हैं वो है रामायन जो भारत का सबसे प्राची नितिहास एक ग्रंद जिसको माना जाता है तो रामायंड के अंदर जब राम भगवान रावन का अंत कर देते हैं और वापस जाते हैं उध्या में उसके बाद जब राश्चु याद्य होता है और उनके जैसा कि हम जानते हैं चार भाई हैं तो जब राश शासन्दिश्ट्रिब्यूट हो रहा होता है उस समय के इतिहा लаксим के अंदराजना क्यों राजे मिंगतें यह संधित्र से फुक Alphaigkeit सब्सक्रारे हैं तो सब्सक्राराइब constit equipped करते हैं तो थो की आछिकर दौनिया के अनदर को तक्षक्य ना कराराजाây पना जी हां यही तक्षिला है जो भारत की दुनिया की नमबर बन उनिवर्सिटियों में शुमार उनिवर्सिटी थी और इस उनिवर्सिटी को बाद में मुगर पिछ्टू नें पोड़ा था तो वो तक्ष चयु erekर घरी तनिव हमें वाहई को बद़ी शोरी जी दूसरे नाम के तो इस तरह पाकिस्तान के ऑफगानिस्तान के शासन कवर्णन रामाएंड के अंदर हैं। तो द्वापर यूग के अंदर हम झानते हैं कि भरत वन्च का सासन है तो उसमें भी इसी तरह वहां की गांधारी थी तो और गांधारी के भाई जो है शकूनी थे तो उस समय भी यहां पर इतना बड़ा एक शासन हुआ करता था तो उसके बाद आज के यह दिया हम जमाने में आए क्योंकि आज जो है नया जमाना है कई सारे लोग उन पर आनी बातों को नहीं मानते तो आ पहले की पीडियों ने वहाँ पर राज किया था तो सहासी राय उसके अंतिम मंशस थे सहासी राय जब राज कर रहे थे उस समय काफी सारे कश्मीरी पंडेतों का वहाँ पर पलायन हो गया था और उस इलाके में वह रह रहे थे तो कश्मीरी पंडेतों में से ही एक थे जिनका नामतर चच्श जो क्वी साथे राय राजा के करीब आगए थे और चुकि साथ stayed राय संतान नहीं थी तो उन्होंने राजा चच्श को अपना वन्षज बना दिया तो वहां से कश्मीरी पंडितों का साम राज्य जो वहांपर चुरू हुआ और कश्मीरी पाकिस्तान का एरिया है उसमें तो उससे क्या है जनता के अंदर बगावत चुरू हो वही थी क्योंकि जनता सनातन को मानती थी और जनता किसी भी एक चीज पर रेश्ट्रिक्ट नहीं रहना चाहती थी तो उसके कारण फिर बगावत के कारण उनको राज छोड़ना पड़ा और उनके छोटे भाई ने राज समाला चोटे बाई जो थे जिनके बारे में आज आ पना ये वीडियो बना रहे है उनका नाम था राजा दाहिरसेंट राजा दाहिरसेंट महान चुर्वीर राजा थे उन्होंने आकर पूरा का पूरा सिस्टब बदला और उन्होंने सभी दर्म चाये बहुत दर्मों इंदू धर्म सनातन के सभी लोगों को बराबर का इस्थान दिया सभी में से उन्होंने सेनापती बनाए और इस तरह से अपने राजी की फूट समाब्त की कई बार उनके उपर बहुत सारे इस्लामिक खलीफाओं के हमले हुए अरब खलीफाओं क कोर्ट चला करते थे उन कोर्टों में वो नया इदिया करते थे उनका राज्य जो है उसकी इदियम विस्तार की बात करें तो काफी दूर दूर तक उनका राज्य फैला हुआ था जैसे कि आज की बात करें तो आज के बात के हिसाब से गुजरात के अंदर उनका राज्य था मालवा के अंदर अंका राजे था, राजपुतना के अंदर उंका राजे था और पीछे की साई डेडियों जाते हैं ऊपर की साई तो महाँ पर इरन, अफगानिस्तान तक और पंजाब तक उनका राजे था, तो इतना बड़ा सामराज्य राजा दाहिरं का हो गया था और राजा दाहिर ने कई सारी इरद बाहरी और विदेशी लोटेरों से जीते थी इसके बाद की कहानी मैं आपको सुनाना चाहता हूँ वो इंटरस्टिंग है इसके बाद धीरे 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 उनका जब सामराजी बढ़ता जा रहा था और उनका राजी अच्छे से चल रहा था तो जो खलीफा थे अफगानिस्तान में बैठे हुए या उसके आगे साओधी अरब में बैठे हुए उनको इनसे इरशा होती थी तो इसी इरशा के कारण एक बार क्या हुआ कोई व्यापारी यहां पर व्यापार करने के लिए आए और इनके राजी की सीमा के अंदर उन्होंने कुछ और बच्चों को किड्नेप कर लिया तो वो जो वैपारियों ने राजा दाहिर की सीमा के अंदर बच्चों औरतों को किड्नेप किया तो राजा दाहिर ने उनको सबक सिखाने के लिए अपनी सेना भेजी और उनको मालकर वहां से भगा दिया तो उनको वापस जाने के बाद खलीफा को इतना बुरा लगी ये बाद कि खलीफा ने कहा कि इसकी इतनी हिम्मत के ये मेरे सैनिकों को भगा दे तो खलीफा के सैनिकों ने भी वहाँ जाकर अपनी गलती नहीं बताई और छूट बताया कि हम लोगों को उन लोगों ने लोटा और भगाया दिये तो उसके बाद खलीफा ने मुहमद बिन कासिम को हजार लड़ाकों के साथ लगवग सिंद पर हमला करने के लिए भेजा लेकिन खलीफा जानता था कि कई सारे खलीफाओं ने इसके पहले भी सिंद पर हमला करने का प्रयास किया है और आठ से दस युद्धों में पहले दाहिर राजा उन सभी को पराजित कर चुका है बुली तरह से तो इस बार खलीफा ने चाल चली और खलीफाओं ने जान बुछकर उनके एक सेरा पती जिनका नाम था ज्ञान ग्यान बुद्ध को यह लालज दिया कि हम यदि हमारा शासन वहां पर आ गया तो हम राजा दाहिर को मारने के बाद आपको वहां का राजा बना दिए तो जैसे ही ग्यान बुद्ध ने ये बात सुनी तो ग्यान बुद्ध ने धोका करके अपने देश, अपने सामराजी से धोका करके उन लोगों से हाथ मिला लिया तो ऐसा भी कई जारे इतियासकारों का मानना है कि उसके बाद जब वहां से सेना आती है तो युद्ध होता है और युद्ध में चुकि दाहिर की सेना शक्तिशाली थी तो दाहिर की सेना वापस उन लोगों को पीछे खदेड़ देती है और फिर सो जाती है तो रात के समय जाने बच जाएंगी और मैं राजा बन जाओंगा उसके उलट होता है मुहमत बिन कासिम की सेना अंदर बुषने के बाद बहुत वेहारों में भी आग लगाती है बहुतों की ओरतों से भी बलातकार करती है और हिंदू वोरते और हिंदू मंदिरों को भी तोड़ खोड़ की लोगों द्वारा कर दी जाती है और यह घटना क्यों हिस्टरी के अंदर इंपोर्टेंट है यहां मैं बताना चाहता हूं कि जो इसलामिक संस्कृति का हिस्सा था उसके बाद जब मुहम्मद इनिवर्सिटी होती है कहानी लेकिन अभी वाहती है उसके बाद आप लोगोगों कभी इतिहास में नहीं ही तो इसके बारे में भी कई सारे इत्यास का रोगा मत है कि राजा Efendi की दो बेटिया थी जिनमें से का नाम था सूरया देवी नाम की जो राजा-दा-धी बेटी थी उसको क्योंकि Islamic invader यही करते थे कि जिस राजा को हराते थे उसकी और लड़कियों को ठालिया करते थे तो सुर्या देवी को किड्नाइप करकर मुहम्मद बिन कासिम ले जाता है खलीफा के पास और वो कोशिश करता है कि मैं खलीफा को इन दो पूसूरत लड़कियों को गिफ्ट कर दूँगा और खलीफा इससे खुश होकर मुझे इनाम देगा तो सुर्या देवी और उनकी चोटी मेहन दोनों को खलीफा को पेश कर देता है यह आपके लिए हैं तो खलीफा जब उन्हें अपने हरम में ले जाता है तो हरम में जाने के बाद जब उनसे बात करता है तो सुर्या देवी उनसे बोलती है कि आप हमें अब नहीं जूसकते क्योंकि हम अपवित्र हो गए हैं तो खलीफा पूछता है कि अपवित्र कैसे हो गए हो तो बहुत सारे इसैनिक मुहमत की कासिम को जाकर पकड़ते हैं। कई लोगों का यहामत है कर और रास्ते जब जोले में बर ला रहे होते हैं। तो इस तरह से राजादाहिर की वीर जो बेटियां होती हैं उनमें से सुर्या देवी इस तरह से कहानी बनाकर अपने राज्जी को मिटाने वाले मुहमद बिन कासिम से बदला लेती है और उसकी मौत का कारण बनती है उसके बाद इत्यासकारों का ऐसा मानना है कि दोनों बेहनों ने अपने कपड़ों में छुपे हुए खंजर निकाले और इक दूसरे को खंजर से माल कर अपने शरीर का अंत कर लिया ताकि मुगल हमलावर और जो ये मुस्लिम हमलावर हैं इनके हाथ में वो ना लगी लेकिन इसके अंदर एक बहुत बड़ा किस्सा जो हो जाता है वो किस्सा यह हो गया कि जो इस्लामिक इन्वेडर थे जो उसके पहले तक कभी भारत में नहीं गुस्पाई थे और उस समय भी नहीं गुस्पा थे एक अकेले ग्यान बुद्ध की धोकादरी और गद्दारी के कारण बोग अंदर आ जाते हैं और अंदर आने के बार उस सारे इलाका जो पहरेत की बौडर हुआ करता ता जैसा कि हम जानते हैं कि भारत तीन तरफ से समुद्र से गिरा हुआ था एक तरफ से इमाले से गिरा हुआ था तो वही एक रास्ता था जहां से लुटेरे और वेदिशी कि आकरां ताप भुष सकते थे वो रास्ते पर हमारे सबसे ताकतवर लोग अवगान में और पाकिस्तान में बेढ़े रहते थे उस रास्ते पुझान बुट्य की गद्धारी के कारण टोड डाला गया और उसके कारण मुहमत पिंकसे मंदर गुसा और उसके कारण भारत के अंदर बाद में गजनी इसी गजनी उसरी से जो असे आहा है और इतने सालों तक भारत को यदियर अब बास करें तो पाकिस्तान का इतियास सारा कर इंदू रहा है और और सिंदु घाटी की सब्वेता है वो सिंद से शुरू होती है। आज भी हम जो भारत का राश्ट्रगान गाते हें, जंद गर्ण उसके अंदर बंजाब सिंद गुज्रात मरट आता है। तो सिंध का इतियास, वीरों का इतियास रहा है, राजा दाहिर का इतियास रहा है, तो अफसोस की बात है कि हमारे भारत के इतियास में भी कहीं राजा दाहिर का जिक्त नहीं आता, मुहमद बिन कासिर पढ़ाया जाता है, लेकिन दाहिर को इतियास की किताब उसे गायब कर द